नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, काफ़ी ज़्यादा एक गर्म इशू बना हुआ है आदिपुरुष मूवी का। जब teaser रिलीज़ हुआ 2 अक्टूबर को, और जैसे ही teaser रिलीज़ होता है फ़ैन इसका काफ़ी ज़्यादा उतावला, मतलब बहुत ज़्यादा इसका वेट कर रहे थे, उत्सुकता से इसका वेट कर रहे थे, लेकिन teaser से जैसी उम्मीदें थी वो विपरीत निकलती हैं। लोग इसका ट्रोलिंग स्टार्ट कर देते हैं। दो रीज़न हैं इसके ट्रोलिंग स्टार्ट करने के, एक तो इसमें VFX बहुत ज़्यादा घटिया हैं, दूसरा जैसे यहाँ पर रावण का मॉडर्नाइजेशन कर दिया गया है, श्री राम के यहाँ पर देखिए लेदर की ज-, ये बेल्ट हो गई, यहाँ पर ये सब पहना देना, और भी काफ़ी सारी चीज़ें हैं जिसके चलते ये मूवी को, अ, या इस teaser को ट्रोल किया जा रहा है। और यहाँ पर बायकॉट या फिर कहीं बैन करने की बातें आ रही हैं हमारे सामने। तो इन तमाम बातों को हम बहुत अच्छे से कवर करेंगे इस वीडियो में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। आप बोलेंगे कि सर कोई इतना बड़ा इशू हो गया क्या वी-, अ, कि मतलब इस मूवी को लोग जो हैं वो ट्रोल करने लग गए हैं और यहाँ पर हर कोई इसके ऊपर वीडियो बना रहे हैं। बेशक हो गया है, ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा इशू हो गया क्योंकि काफ़ी सारे मीडिया हाउसेज ने इसको कवर करना स्टार्ट किया। रामायण के ऊपर आधारित मूवी है, ऑब्वियसली लोगों की भावनाएं जो हैं इससे जुड़ी हुई हैं, और अब जहां पर आप मॉडर्नाइजेशन के नाम पर करैक्टर ही बदल देंगे तो लोग इस चीज़ को कैसे बर्दाश्त करेंगे। तो यहाँ पर देखिए कंपेयर कर रहे हैं, कार्टून नेटवर्क पे एक एनिमेटेड मूवी दिखाई गई थी, जापान की सहायता से वो मूवी बनाई गई थी, लेजेंड ऑफ राम या फिर रामायणा करके वो मूवी है। आप देखिए बहुत ज़बरदस्त वो मूवी है, उसके अंदर बहुत शान और शौकत से श्री राम को वहाँ पर दिखाया गया है, रामायण को बहुत अच्छे से प्रस्तुत किया गया है। लेकिन इस मूवी के ऊपर जहाँ पर 500 करोड़ रुपए की बात आ रही है कि 500 करोड़ रुपए इस मूवी के ऊपर लगाए गए हैं, लेकिन इतने घटिया VFX, आप देखिए कार्टून जैसा यहाँ पर आपको दिखेगा कि कार्टून जैसा बना के रख दिया है यहाँ पर। और बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। सैफ अली खान का जो एक तरीके से जो इन्होंने रावण का, अ, निभा रहे हैं कि रावण है ये, एक्चुअल में रावण कम खिलजी ज़्यादा लग रहे हैं यहाँ पर। लोगों ने इस तरीके से कंपेयर करना यहाँ पर स्टार्ट कर दिया है। अब इसके अलावा देखिए जैसे मैंने बताया ना, ये लेदर हो गई, ये जो लुक हो गया, इसके चलते ये जो आदिपुरुष का teaser है जो वो ट्रोल होना स्टार्ट हो गया है। इसके अलावा बीजेपी की एमपी हैं, इन्होंने कहा है कि जो ऑब्जेक्शनल सीन इस teaser के अंदर हमें नज़र आ रहे हैं, मैं उससे लेकर काफ़ी ज़्यादा आहत हूँ। और मैं ओम, जिसके प्रोड्यूसर हैं Om Raut, उनसे रिटर्न में चाहता हूँ कि मतलब कि उनको राइटिंग में दे चुका हूँ कि ये जो सीन है वो आप रिमूव कर दीजिए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे तो ये जो है बात जो है वो लीगलाइज हम करेंगे, मतलब कि इसके ऊपर लीगल एक्शन हम लेंगे, जिसके चलते काफ़ी ज़्यादा ये इशू जो है वो गर्म हो चुका है। अब इसके अलावा और क्या चीज़ें हैं, एक आप यहाँ पर देखेंगे ना कि ये देखिए चप्पल पहन रखी है, ये लेदर लेदर जैसा कुछ यहाँ पर आपको नज़र आ रहा होगा, लेदर की जो है वो यहाँ पर चप्पलें नज़र आ रही हैं। आप देखिए ये मूवी का ट्रेलर हो गया यहाँ पर, इसमें आप देखेंगे ना कि देखिए जो आप राम सेतु जो बना था जिसके ऊपर श्री राम चलकर, अ, श्रीलंका में मतलब लंका के अंदर प्रवेश करके गए थे, तो यहाँ पर मैं फिर से दिखाता हूँ आपको। तो देखिए एक मिनट, हाँ, तो देखिए यहाँ पर सबने यहाँ पर जो है वो चप्पल पहन रखी थी, ले एक्चुअल में चप्पल पहने ही नहीं थे। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, देखिए आप जितनी भी अगर आप आपने देखा हो हमारे आप रामानंद जी की अगर आपने रामायण देखी तो वहाँ पर आप देख ही लीजिए। तो श्री राम जब सीता माता सीता के लिए ढूंढने निकले थे तो उन्होंने चप्पल या फिर कहें कि जब वो वनवास के लिए निकले थे उन्होंने चप्पल जो है वो वहीं छोड़ दी थी, तो वो नंगे पाँव ही थे। अब नंगे पाँव जो थे उन्होंने अब यहाँ पर उस चीज़ को बदल दिया गया है। अब ये सब चीज़ें जो है वो लोग बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं। भाई ऐसी चीज़ें बर्दाश्त करेगा भी कौन? आप किसी के सेंटिमेंट को, आप क्रिएटिविटी के नाम पर किसी के सेंटिमेंट को आहत नहीं कर सकते ना। तो ये सब चीज़ें लिमिट में होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए सब जो आप देखेंगे, कितनी भी आप इमेजेस देख लीजिए, आप पढ़ लीजिए, वहाँ पर आपको देखने को मिलेगा कि वहाँ पर श्री राम भगवान ने चप्पल पहनी ही नहीं थी। इसके अलावा आप यहाँ देखिए, अब मूवी के सीन जो है वो कंपेयर किए जा रहे हैं। ये जो आप फर्स्ट सीन जो देखते हैं ना, फर्स्ट सीन देखिए यहाँ पर आप देखिए, ये फर्स्ट सीन में जहाँ पर प्रभास जो है वो पानी के अंदर बैठकर तपस्या कर रहे हैं, तो कहा जा रहा है कि ये जो जो सीन है ये सेरा नरसिम्हा रेड्डी की जो मूवी है वहीं से लिया गया, वहीं से कॉपी पेस्ट कर दिया गया। भाई आपने ओरिजिनल नहीं बनाया, आपने वहाँ से कॉपी पेस्ट कर दिया। इसके अलावा आपके ये सीन देखेंगे, इसमें देखिए ये जो आप आ रहे हैं ना भागे भागे, ये जो तरीके का आपको ये सीन नजर आ रहेगा ना, ये VFX है। ये VFX देखिए कितना घटिया VFX बनाया गया, 500 करोड़ VFX है, 500 करोड़ रुपए लगे हैं VFX मतलब इस मूवी के ऊपर। तो इस तरीके की हमें मूवी देखने को नजर आ रही है। और कहा जा रहा है ये जो सीन है वो कोंग स्कल आइलैंड से लिया गया है। तो ये सब चीजें हो रही हैं। इसके अलावा और भी हैं, देखिए एक तो ये रावण को, अरे पुष्पक विमान था रावण के पास, ये चमगादड़ पर बैठा हुआ दिखा दिया गया रावण को। जैसे ये देखिए यहाँ पर एक तो हेयर कट को लेकर हो रहा है, ये दाढ़ी को लेकर, ये देखिए रावण को चमगादड़ के ऊपर बैठा बना दिखा दिया गया। कहा है कि रावण के अंदर लाख बुराइयां थी, लेकिन कभी रावण चमगादड़ के ऊपर नहीं बैठा। अब यहाँ पर इस सीन को बताया जा रहा है गेम ऑफ थ्रोन के से कॉपी कर दिया गया है। देखिए सेम टू सेम वहां से लिया गया है, मतलब इन्होंने कॉपी पेस्ट किया है, हॉलीवुड को मिला दिया। इसमें भारतीय कल्चर की कहीं झलक ही नजर नहीं आ रही। इसके अलावा यहाँ पर देखिए ये जो फर्स्ट सीन था जहां पर यहाँ देखिए पानी से निकलते हैं जब तपस्या कर रहे होते हैं, तब यहाँ से निकलकर ये एक बार फिर से चलाते हैं, एक मिनट एक मिनट, ये देखिए कहाँ गया, चलेगा क्या? हाँ ये यहाँ पर ये देखिए ये जो सीन है, कहा जा रहा है कि हैरी पॉटर मूवी में से सेम ऐसी ही चुड़ैल जो है वो हैरी पॉटर की मूवी में हुआ करती थी, वहीं से कॉपी पेस्ट वहां से कर लिया। तो लगता है कि जो प्रोड्यूसर थे या फिर जो मेकर्स थे इस मूवी के, वो काफ़ी ज़्यादा हॉलीवुड और खिलजी से प्रभावित थे, इसलिए उन्होंने इस तरीके की चीज़ें यहाँ पर डाल दी हैं। फिर यहाँ पर आता है जो रावण का जो महल दिखाया गया, आप देखिए कहाँ से आप रिलेट कर पाएंगे भारतीय कल्चर को यहाँ से, हैं? इस तरीके का महल बना दिया गया है, इतना मॉडर्नाइजेशन के क्रिएटिविटी के नाम पर ये सब चीज़ें चेंज कर दी गई हैं, कहाँ से चीज़ें बर्दाश्त की जाएंगी। तो यहाँ बताया जा रहा है ये जो आप महल देख रहे हो, ये देखिए यहाँ पर आपको दिखेगा, ये जो महल आप देख रहे हो ना, ये एक्चुअल में दिखाया जा रहा है कि ये जो एवेंजर आपने सुना हो, एवेंजर काफ़ी ज़्यादा एक प्रचलित मूवी है, उसमें एक थोर एक करेक्टर है, उस थोर के ऊपर अलग से मूवी बनी हुई है।
वहां पर उसका जो महल हुआ करता था उसके तरीके का यहाँ पर महल बना दिया गया है। तो ये सब चीजें हमारे सामने आ रही हैं, देखिए। और ऊपर से यहाँ पर जो हनुमान जी हैं उनको भी लेकर काफ़ी ज़्यादा विवाद हमारे सामने आ रहे हैं। देखिए लेदर की जो है वो जैकेट पहना दी गई है, या फिर जो इनके बालों को लेकर है, या फिर इनकी यहाँ पर आप दाढ़ी को लेकर है कि अगर चंदन का टीका यहाँ से अगर हटा दिया जाए तो अगर बा, बाकी मतलब यहाँ पर तो ये एक तरीके से मुस्लिम या इस्लामिक में ही आपने इनको कन्वर्ट कर दिया है। ये सब चीज़ें जो हैं वो लोग बोल रहे हैं, ट्रोल कर रही हैं इस मूवी को लेकर। अब यहाँ पर आदिपुरुष के जो VFX वाले हैं, काफ़ी सारों ने सोचा कि एन वी VFX वाला जो है वो इस मूवी के जो VFX बनाए हैं, लोगों ने उसको ट्रोल करना स्टार्ट कर दिया। उनको सामने आकर अपनी एक सफाई देनी पड़ी कि भाई हमने इस मूवी के VFX को नहीं बनाया है, हम इससे इस मूवी से कोई लेना देना नहीं। उनको सामने आके इस चीज को क्लियरिफाई करना पड़ा, उन्होंने ट्वीट किया यहाँ पर। इसके अलावा फिर लोगों ने सोचा कि अगर एन वाई VFX वाला ने अगर VFX नहीं बनाए हैं तो अजय देवगन की एक अलग कंपनी है जो VFX डिजाइन करती है, उनको उनको ट्रोल करना स्टार्ट किया। लेकिन बाद में अजय देवगन की जो कंपनी है उन्होंने भी क्लियरिफाई किया कि भैया हमने भी जो आदिपुरुष की मूवी है उसके VFX हमने डिजाइन नहीं किए हैं। तो मतलब सबने क्लियरिफाई किया ट्रोलिंग से बचने के लिए। अब यहाँ पर इंटरनेट पे देखिए, अब सैफ अली खान को लेकर काफ़ी ज़्यादा जो है कंपेयर किया जा रहा है, वो खिलजी के तरीके से हैं, खिलजी के। अब ये देखिए, आप पुरानी मूवी जो यहाँ पर आप देखेंगे ना, रामानंद सागर ये जो रामायण थी, वहां पर आप देखिए एक श्री राम को आप देखते हैं ना तो आपके सामने नजर आते हैं कि कितनी इनके अंदर गंभीरता है। यहाँ पर कोई भी गंभीरता नजर आती ही नहीं है। पुरुषोत्तम राम आप देखते हैं, उनके बारे में आप पढ़ते हैं तो देखिए कितना अंतर आपके सामने नजर आ रहा है। आप रावण को कैसे दिखा रहे हो, जनेऊधारी पंडित रावण, जिनके पास इतनी विद्या, विद्वान विद्वान व्यक्ति, आप वहां पर कैसा उनके सामने लुक नजर लेके आ रहे हो भाई, हैं? लाख बुराई मानते हैं हम रावण के अंदर, लेकिन इस तरीके का हेयर कट, ये इस तरीके का नजर आना, जनेऊ नहीं होना, मुकुट वहां पर होते हैं, मूछ के साथ हमने रावण को देखा है। या पर आप वाल्मीकि रामायण आप पढ़िए, आप उसके अंदर श्लोक पढ़ेंगे जहां पर बताया जाता है कि रावण कैसा होता था। यहाँ पर आप लक्ष्मण जी को देखिए, लक्ष्मण जी बिना यार दाढ़ी मूछ के साथ आप लक्ष्मण जी को दिखा दिए हैं। फिर आप यहाँ पर देखिए हनुमान जी को, हनुमान जी का आप लगता ही नहीं है, मैं कह रहा हूँ कि चंदन का टीका मिटा दीजिए, आपको हनुमान जी का नजर ही नहीं आएंगे कि हनुमान जी हैं यहाँ पर। तो पूरा इस्लामीकरण कर दिया गया लोगों के द्वारा, ये बोला जा रहा है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए, ये कितना आपको लगेगा ये रावण है, आपको कोई जब तक बताए नहीं रावण, आपको पता ही नहीं चलेगा रावण। आपको आप लगे देखिए रावण में लाखों बुराइयां थी, लेकिन कभी चमगादड़ पर नहीं घूमा। मतलब इतना हेयर स्टाइल देखिए, हेयर स्टाइल के लाख बुराइयां थी रावण में, लेकिन उसने कभी ऐसी हेयर स्टाइल नहीं रखी। लोगों ने भर भर के ट्रोल किया है, ट्रोलिंग स्टार्ट हो चुकी है रावण के बारे में। मैंने कहा ना, अरे यहाँ पर वाल्मीकि रामायण और इतिहास में रावण लंकाधिपति शिव भक्त जो चौसठ कलाओं में पारंगत थे, जिन्होंने सभी नौ ग्रहों में अपने सिंहासन में लगवा लिया था, फिल्म में ऐसा कार्टून बनाने की क्या जरूरत थी। ये जो है मालविका बीजेपी की ही है, तो इन्होंने ये बात बोली है कि भाई मैं मानती हूँ कि ये तैमूर के पिता हैं, लेकिन बॉलीवुड के लोगों इतने बेवकूफ़ हैं जो थोड़ी सी भी रिसर्च नहीं कर सकते, ये इनके द्वारा लिखा गया है। तो ये सब चीज़ें जो हैं यहाँ पर हो रही हैं। अब आदिपुरुष जो है वो 2023 में काफ़ी ज़्यादा इसकी उम्मीदें थी, लेकिन लोगों ने कहा है कि सारी उम्मीदों पर पानी फेर दिया गया है। वाल्मीकि महाकाव्य रामायण पर आधारित है, हालांकि फिल्म में प्रभास जो है वो किरदार राम की जगह राघव कहा गया है। कीर्ति सेनन जो है वो माता सीता का किरदार निभा रही हैं, लेकिन वहाँ पर भी उस सीन को भी आप देखेंगे जिस तरीके की ड्रेसिंग की गई है माता सीता की, तो वो आपको लगेगा ही नहीं। तो यहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा ट्रोलिंग हो रही है। वहीं सैफ अली खान के किरदार को लंकेश का नाम दिया गया है। 12 जनवरी को ये मूवी रिलीज़ होने वाली है, आई मैक्स थ्री डी में भी ये रिलीज़ होगी। काफ़ी सारे लोग इसका सपोर्ट भी कर रहे हैं, लेकिन एट द सेम टाइम इसका विरोध भी हो रहा है, भावनाओं को ठेस पहुंची है ये सब चीज़ें। तो उम्मीद करता हूं कि आज का जो टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा वो किससे रिलेटेड है। वीडियो पसंद आई है तो बेशक इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। पीडीएफ के लिए ऑलरेडी मैं आप लोगों को बता चुका हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thank you for watching this video.